हेलो दोस्तों, welcome to my channel gardening for happiness में। आज मैं अपने गार्डन में विंटर के लिए जो मैंने शॉपिंग की है, उसकी क्या पूर्व तैयारियां की हैं, क्या लेके आया हूँ, क्या पौधे लेके आया हूँ, आज उनको ही दिखाऊंगा। और ये मैंने कितने में लाया है, प्राइस वो सब भी बता दूंगा। ज़्यादा नहीं लेके आया, कुछ चीज़ें ही लेके आया हूँ, लेकिन वो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से आज दिखा रहा हूँ। ये चंद्रमल्लिका या सेवंती या क्रिसेंथेमम, इनके पौधे लेकर के आया हूँ। ये मेरे को पॉट सहित मिले हैं, फोर्टी रुपीज़ ईच पॉट मिले हैं। चूँकि ये बड़े साइज़ वाले क्रिसेंथेमम फ्लावर्स इसमें होंगे, बड़े-बड़े साइज़ में होंगे, इसलिए इसको थोड़ा सा उन्होंने महंगा दिया। ये विंटर्स की जो भी स्टार्टिंग है अभी, तो ये छोटे-छोटे पौधे अभी मिल जाते हैं, तो आपको आपका गार्डन में ये वैसे भी ये क्रिसेंथेमम, ये सेवंती बहुत अच्छे से खिलती है और बहुत ज़्यादा मात्रा में खिलती है, तो बहुत अच्छी लगती है। ये विंटर्स की मैं, मेरे को लगता है सबसे ज़्यादा ये जान होती है पूरे गार्डन की। इसके अलावा ये दो मैंने सदाबहार के पौधे भी लेके आए थे। वैसे मेरे पास इसके बीज पहले भी पड़े हुए थे और भी जो रखे हुए हैं मेरे पास में, लेकिन मैं सोचा कि एक दो लेते जाएं, क्योंकि कभी-कभार हमारे पास जो बीज हैं वो ग्रो नहीं करते हैं, तो अभी मिल रहे थे इसलिए मैं इनको ले आया। और ये दो कालांचू के भी लेके आया। कालांचू के मेरे पास दो कलर पहले ही से थे। ये मेरे को फिफ्टी रुपीज़ ईच का पौधा मिला है। इसमें दो कलर के मैं लेके आ गया हूँ अभी। ये ये भी विंटर्स में बहुत अच्छे से ग्रो करते हैं और हार्डी प्लांट होते हैं, तो अच्छे से चलते हैं ये। और इनकी अगर कटिंग करके और भी लगा लें तो बहुत सारे हो जाते हैं ये। तो ये भी हमारे गार्डन को एक अलग ही लुक और खूबसूरती देते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं ये। तो ये दो पौधे मैं इनके लेके आया हूँ। ये प्लांट्स भी बहुत बड़ी बात मात्रा में अच्छे से फ्लावर्स देते हैं, तो ये भी बहुत अच्छे लगते हैं। एक दो गजानिया के भी लेके आया हूँ। अभी ये छोटे-छोटे पौधे हैं, ये भी मेरे को फोर्टी रुपीज़ ईच ये पॉट सहित मिले हैं। इनके पहले भी मेरे पास और भी पौधे थे, लेकिन मैं उनको बचाते बचाते भी बचा नहीं पाया। गर्मी इतनी थी कि फिर उसके बाद वो बच नहीं पाए हैं, ये बरसात में ख़राब हो गए वो।
सीजनल पौधे वैसे भी जितने भी सीज़न वाले पौधे होते हैं, उनको बहुत केयर की ज़रूरत होती है, उनको वो कंडीशन फेवरेबल कंडीशन पूरी चाहिए होती है, जिसके कारण तब वो सर्वाइव कर पाते हैं या बच पाते हैं नेक्स्ट सीज़न के लिए। तो इससे अच्छा ये है कि अगर आप अगर नर्सरी जाते हैं और अगर वहाँ पे ये छोटे छोटे से पौधे जो कम रेट पे मिल जाते हैं, क्योंकि ये जैसे ही जैसे और आपका समय बीतता जाएगा, विंटर आती जाएगी, ये बड़े होते जाएंगे और उनके रेट्स और ज़्यादा हो जाएंगे। फिर आप इनको आ, सोचेंगे कि लाएं कि नहीं लाएं गार्डन, अपने गार्डन के लिए। तो इसलिए अभी ये अच्छा टाइम है कि आप ये छोटे-छोटे से प्लांट्स जो हैं ले आएं और अपने गार्डन के लिए जो विंटर के लिए पहले से जो तैयारियां हैं वो कर लीजिए। ये एक पौधा मैं रबर प्लांट का लेके आया हूँ, तो ये भी मेरे को फिफ्टी रुपीज़ का मिला है। ये इसलिए मिला है फिफ्टी रुपीज़ का, इसके साथ और भी थे जो काफ़ी बड़े थे, तो वो लोगों ने उसको बिल्कुल भी कम नहीं किया इसमें, क्योंकि थोड़ा ही सा निकला हुआ था उसका बडिंग, तो इसलिए उनने बोला कि ठीक है आप इतने सारे पौधे ले रहे हैं तो हम आपको इसको दे दे रहे हैं। नहीं, वो दे भी नहीं रहे थे, क्योंकि वो बोले कि अभी हम इसको शिफ्ट करके किसी और प्लांट उसमें प्लांटर में ये उसको और महंगा ही बेच सकते थे। तो उन्होंने फिर भी, क्योंकि वो पहचान वाले भैया थे, तो उन्होंने बोला कि ठीक है आप ले जाइए। इसके अलावा मैंने ये मिनी साइज़ वाले जो मीडियम साइज़ के क्रिसेंथेमम है, सेवंती है, वो भी दस लेके आया हूँ। तो उसने भी इसमें एक मेरे को एक्स्ट्रा दे दिया, वो भी दिख नहीं रहा है, लेकिन उन्होंने बोला कि आप ले जा रहे हैं तो ले लीजिए। फिर मैं क्योंकि उनसे थोड़ा सा बार्गेनिंग करने लगा तो वो दे दिए मेरे को। तो ये दस पौधे मैं ये भी लेके आया कि ये भी अलग-अलग कलर के हैं सारे, और चूँकि ये अगर विंटर्स में अच्छे से ग्रो कर जाएंगे तो ये भी बहुत अच्छे लगते हैं। अभी विंटर्स की स्टार्टिंग नहीं हुई है, फिर भी आप अपने गार्डन्स के लिए, गार्डन में जो भी आप कुछ लगा रहे हैं तो विंटर की पूर्व तैयारी है, विंटर आने से पहले ये सारी तैयारियां, प्लांट्स, प्लांटर और जो जो आप चाहिए अभी नर्सरी में, तो एकदम से अभी कुछ दिनों के बाद एकदम से बाहर आ जाएगी, इतने सारे पेड़ पौधे और सब आ जाएंगे। तो ये मैं कहना चाह रहा हूँ कि ये तो अभी स्टार्टिंग है मेरी शॉपिंग की। इसके अलावा भी मैं जितनी बार भी गार्डन में या नर्सरी में जाऊँ तो फिर कुछ ना कुछ बिना लिए रह ही नहीं पाते हैं, कुछ ना कुछ जो भी अच्छा दिखता है तो फिर लगता है कि ले लें। तो जितने भी ये छोटे-छोटे से पौधे हैं अपने गार्डन के लिए, ये तीन चार महीने में ये इतने बड़े और अच्छे फूल देने लगेंगे। और इनको नेक्स्ट सीज़न के लिए अगर केयर करना चाहें तो बहुत मुश्किल होता है। जो लोग कर लेते हैं तो वो बहुत अच्छा करते हैं। कुछ लोग विंटर्स में अपने सीड्स जो पुराने रहते हैं उनसे भी ग्रो कर लेते हैं, पर मेरे यहाँ मैंने कई बार कोशिश की है वो सीड्स से ग्रो करने की, पर हो नहीं पाते हैं। तो मेरे को ज़्यादा इजी लगता है कि गार्डन में नर्सरी से जा कर के अपने गार्डन के लिए कुछ प्लांट्स ले आऊँ। तो मैं अभी ये कुछ लेके आया हूँ, अभी और भी ले आऊँगा।
अभी मैंने इन सारे पॉट्स को, ये प्लांट्स को मैंने शेड के नीचे रखा हुआ है। मेरे यहाँ एक आंवले का पेड़ लगा हुआ है बहुत बड़ा, तो उसके भी ये सारा जो कचरा है, जो उसके डालियाँ वो सब गिर जाती हैं, इसलिए वो ऐसा दिख रहा है। Thank you for watching my video. और अगर आपको अच्छा लगा हो वीडियो मेरा तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। Thank you.